हलो फ्रेंट, मी ओमलन कुमार, वेलकम तो मा यूट्यूब चैनल आज जो मैं टॉपिक लेकर आया हूँ आम के बारे में आम को किंग आप दा फ्रूट का आजाता है, भारत की रास्टियोफल आम है आम, इंगलिस में मैंगो साइंस के भासा में आम को मैंगो फेरा इंडिका कहा जाता है दिखा जाए तो भारत की हर कोना कोना में आम होता है लेकिन सबसे टेस्टी और भेराइटी आम माल्दा टाउन में होता है माल्दा टाउन के हर कोना कोना गाउं गाउं में सबसे स्वादिस्ट टेस्टी आम होता है इस कारण से माल्दा टाउन को मेंगो सिटी भी कहा जाता है अभी मैं माल्दा टाउन में आराइड़ना भिलेज में हूँ आज जो मेरा गौफिक है किस तरह से केयर करके आम तोरा जाता है ऐसे तो हर जगा में आम तोरा जाता है लेकिन यहां कुछ बाती अलग है हर एक आम को केयर करके यहां तोरा जाता है आज इस वीडियो पूटेज में आप लोगों को दिखाएंगे बहुती उचा पेर और पेर में चारों तरफ तरफ सिरफ आम-ईाम ऐसे नज़रा, सिर्फ मालदा में देखने को मिलता है। और इतना उचा पेर से किस तरीका से आम तोरा जाता है आप देखिए, बिल्कुल डाली का उपर चरके दोलर का और हात में ठूसी लेकर ठूसी का उपर जाली लगा हुआ है, लेकर आम तोर के जाली का अंदर आम तोर रहा है और तोर के डाला में रखा जाता है, ए देखिए, ये ठूसी से आम को तोरा जा रहा है तोरने के बाद डाली में रखा जाता है ये है डाली, डाली में आम को स्टोर करके फिर नीचे उतारा जाता है और वो डाली रस्ती से बंधा हुआ रहता है फिर एक जगा में उसे स्टोर किया जाता है स्टोर जगा जो बिल्कूल खैर से बिछावा रहता है उसका उपर आम को स्टोर किया जाता है ये दिखे किस तरह से धीरे धीरे डाली को नीचे उतारा जा रहा है बिल्कुल बहुत ही क्यार करके इसको उपट से नीचे उतारा जाता है ताकि इस आम में चोटना लगे उसके बाद इसको स्टोर करने का जगha बिल्कुल क्यार नीचे बिछावा होता है और आम को उसका उपर रखा जाता है अभी तक पेर का 25 पर्स नाम तोरा गया है एस टोरेज है और इसको पैकिंग हो रहा है पैकिंग करने के भी टाइम में भी बहुत कुछ ध्यान दिया जाता है जो छोटा साइच काम होता है उसको पैकिंग में सामिल किया नहीं जाता है और पैकिंग के टाइम में फिलकुल पेपर और अंदर गत्ता बगरा डालके इसको पैकिंग किया जाता है और एयाम अभी पैकिंग होके बहार जाएगा साइद एयाम असाम जा रहा है पैकिंग होके और जो देखे कितना केर करके बढ़िया बढ़िया साइज को छाटके उसमें पैकिंग हो रहा है और खास बात है अगर छोटा साइज का आम हो तो उसको अलग कर दिया जाता है यह आम जो है मालदा में 12 से 14 रोपया केजी मालदा में मिल रहा है यह आम जब बाहर जाएगा 80-90 रोपया केजी में यह बिखता है आम तोरते समय अगर कोई आम उपर से नीचे जमीन में गिर जाता है तो उस आम को पैकिंग में सामीन नहीं किया जाता है यहां का आम तोरने का जो लेवर लोग इतना एक्सपार्ट है इतना जल्दी जल्दी आम तोर रहा है और पिल्कुल केर करके आम को नीचे उतार रहा है और जो पैकिंग पार्टी है पैकिंग पार्टी जो है बहुत ही एक्सपार्ट है इतना फटा फट पैकिंग कर रहा है इतना केर करके पैकिंग कर रहा है आप अगर देखिएगा सामने किस तरह से आम तोरा जाता है किस तरह से पैकिंग होके पहार में आम जाता है चलिए फिर मिलेंगे अगला कोई टॉपिक लेके नय कोई वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार झाल कोई गर्या जाता है किस तरह जाता है याज वीडियो कोई वीडियो के साथ तरह से तरह से तरह से तरह से आमस्कार